Hello guys, welcome back to another video. देखिए, इस वीडियो पे बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे, because market पे गिरावट आ रही है तो कहाँ पे हम लोग स्टॉक को स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं, कहाँ से स्टॉक को उठाना चाहिए, क्या सपोर्ट होगा। आ, बहुत सारे स्टॉक्स की यहाँ पे मैं रिव्यू करने वाला हूँ। Reliance industry, H D F C bank, Bajaj finance, Alok industry, Trident, जितने भी स्टॉक्स हैं सभी की मैं रिव्यू करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले IRCTC पे करूँगा। देखिए, IRCTC को सुबह को मैंने बताया था कि स्टॉक को 20 डे के मूविंग एवरेज से हम लोग बाई करने स्टार्ट करेंगे। 1840 का लेवल था, आज की क्लोजिंग है 1824, मतलब 1824 को इसने 1840 को इसने क्लोज कर दिया, मतलब काट दिया। That means इसका जो सपोर्ट था 1840 पे वो ब्लीच हो चुका है और काफ़ी वॉल्यूम के साथ गिरावट हुई है। तो हो सकता है, मैंने कहा था कि देखिए लोअर लो बनता जा रहा है तो अभी हम लोग बाई नहीं करेंगे। जिन्होंने वीडियो को पूरा नहीं देखा, स्टॉक को सिर्फ नाम देखा, स्किप किए हैं, उन लोगों को प्रॉब्लम हुई है। कमेंट सेक्शन पे कमेंट था, एक पर्सन ने हमें कमेंट किया था कि IRCTC ले डूबा। IRCTC लेके डूबेगा नहीं भैया, आपने अगर माल खरीद के रखा, बहुत बेहतरीन क्वालिटी का शेयर है, थोड़ा सा टाइम दीजिए, स्टॉक फिर से बाउंस बैक करेगा। ये स्टॉक मार्केट की एक खूबसूरती है जो ऐसे जिगजैग पैटर्न पे चलता है। स्ट्रेट लाइन आ, हमारा आ, हमारी जो हार्ट की ग्राफ बनती है ना, वो भी स्ट्रेट लाइन होता है, स्ट्रेट लाइन नहीं होता। अगर स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बन गया ना, सम, समझिए कि क्लियर ख़त्म। तो इसी तरह स्टॉक मार्केट भी आ, स्ट्रेट लाइन कभी फॉलो नहीं करता। मार्केट में गिरावट आ रही है, आने दीजिए स्टॉक पे। इसके बाद जो सपोर्ट है वो 1330 का है, मतलब यहाँ से 100 पॉइंट नीचे, इससे ज़्यादा नीचे मुझे दिख नहीं रहा। 1730 अगर आ जाए तो अपॉर्चुनिटी है स्टॉक पे। 1730 के बाद में फिर से बाउंस बैक देखने को मिलेगा। ज़बरदस्त हर्डल था 1600 1650 का, इसको इसने 6 महीने के बाद में काटा है, 6 से 7 महीने के बाद में। इसके बाद स्टॉक पे तेज़ी आई, 1800 2000 तक गया। जब लोगों ने प्रॉफिट बनाया तो कभी भी कोई कमेंट सेक्शन पे कमेंट नहीं किया, बहुत सारे लोगों ने किया भी है, उनके लिए आ, मैं अप्रिशिएट करता हूँ। और अभी जब ये कंपनी अभी होल्ड करने लायक वाली कंपनी है, मैंने कहा था कि सत्तर अट्ठारह सौ चालीस से मैं इसे बाई करने स्टार्ट करूँगा 1710 1730 तक, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके, और उसके बाद फिर इसमें बाउंस बैक आएगा तो फिर हमारा एवरेज आउट होकर रहेगा। तो ये IRCTC का पूरा जो सीन है वो नेक्स्ट सपोर्ट है 1330 का, 1730 का। अगर आ, कल ये थमता नहीं है तो फिर स्टॉक में आ, आपको 1730 के आसपास का लेवल्स आपको देखने को मिल सकते, कल ही नहीं आने वाले हो सकते एक दो ट्रेडिंग सेशन पे। तो 1730 पे मिल जाए तो अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छी बात होगी। सिर्फ 30 रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन करके फिर 1700 पे बना जा सकता है।
देखिए, reliance industry नेक्स्ट स्टॉक बात करूंगा। काफ़ी ज़्यादा गिरावट वाले स्टॉक्स को मैंने आज चूज किया because बहुत सारे दिग्गज प्लेयर्स में आज गिरावट हुई है, उसमें से reliance industry भी शामिल था। सबसे पहला सपोर्ट था 2083 का, उसको ब्लीच किया, उसके बाद खतरनाक इसमें गिरावट देखने को मिली। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, जैसे इस लेवल को तोड़ा इसके बाद स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट आपको देखने को मिली। और गिरावट कहाँ तक हावी रही, गिरावट देखिए एकदम ऑलमोस्ट आप मान के चलिए कि 2000 के लेवल को ये ब्लीच नहीं करेगा इतनी जल्दी। 2000 के लेवल को अगर इसने ब्लीच करके क्लोजिंग कर दी तो आप सोचिएगा कि इसमें फर्दर गिरावट आएगी और स्टॉक को उन्नीस सौ रुपये तक लेके जाने का दमसम रखती है। बट मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि अट्ठा दो हज़ार के लेवल पे ये स्टॉक रुक जाएगा। अगर कल गिरावट आती है और 2000 के एग्जैक्टली लेवल तक नहीं अगर इसके आसपास में भी मिलता तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें एक छोटी सी पोजीशन बनानी चाहिए और उस समय आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो उन्नीस सौ अस्सी रुपये का होगा। यहाँ पे ऐसे ही प्ले करूँगा मैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इस चीज़ को समझिएगा। बाकी आप अपने हिसाब से भी देखिएगा तभी ट्रेडिंग कीजिएगा। This is my disclaimer, मैं जो देख रहा हूँ वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। 2000 से नीचे मुझे अभी फ़िलहाल पे स्टॉक नज़र नहीं आ रहा। अगर मार्केट में बहुत ज़्यादा गिरावट आती है तो फिर स्टॉक को क्या भैया कोई नहीं रोक सकता, मार्केट में गिरावट फिर पैनिक सिचुएशन बढ़ती नज़र आएगी। मार्केट कमबैक हुआ, reliance industry फिर से आग लगाएगा ऊपर की तरफ, बहुत ज़बरदस्त तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। हैंडसम प्रॉफिट बुकिंग आई है, बाईस सौ के लेवल से ये स्टॉक लगभग 200 पॉइंट करेक्ट हो चुका है। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है Bajaj finance का। Bajaj finance में भारी गिरावट आज देखने को नहीं मिली है। अगर ये गिरावट आती है तो कहाँ तक ये फिसल सकता है? तो सबसे पहला सपोर्ट इसका नज़र आ रहा मुझे बावन सौ चालीस रुपये, मतलब फिफ्टी टू हंड्रेड फोर्टी के आसपास में पहला सपोर्ट है। और अगर इससे पहला सपोर्ट फिफ्टी टू हंड्रेड सेवेंटी पे है और सेकेंड सपोर्ट है फिफ्टी टू हंड्रेड फोर्टी। अगर बावन सौ चालीस और बावन सौ सत्तर के आसपास में पहुंच जाए तो स्टॉक पे एक बार संभलने की पूरी गुंजाइश है। अगर इस लेवल को ये नहीं संभालता तो फिर फर्दर इसमें बहुत ज़्यादा गिरावट होगी, तब स्टॉक को आप लगभग फोर्टी नाइन हंड्रेड तक करेक्ट होते देखिएगा। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा अगर आपके पास स्टॉक है तो। बट अभी डरने की ज़रूरत नहीं है, जब तक फिफ्टी टू हंड्रेड थर्टी और फोर्टी को नहीं ब्लीच करता है, क्लोजिंग बेसिस पे नहीं करता, तब तक आपको टेंशन लेने वाली चीज़ नहीं होनी चाहिए। ये मुझे लगता है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए नेक्स्ट है alok industries। Alok industry पे क्या हो सकता, तो आपने देखा होगा आज का ट्रेडिंग सेशन फिर से काफ़ी ज़्यादा हाँ वॉलेटिलिटी वाला रहा आलोक इंडस्ट्रीज़ के लिए, काफ़ी वॉल्यूम के साथ खरीदारी के बाद में भी स्टॉक में जो ऊपर के लेवल्स हैं वो आपको नज़र नहीं आ रहे। आज स्टॉक ने फिर से अपने 20 डे के मूविंग एवरेज को टच किया और बीस रुपये सत्तर पैसे तक नीचे करेक्शन के बाद में स्टॉक में जो क्लोजिंग आई है वो इक्कीस रुपये चालीस को इसने होल्ड किया। तो देखिए लेवल्स होल्ड होते हैं, लेवल्स को रिस्पेक्ट दिया जाता है। बीस रुपये नब्बे पैसे का जो लेवल है वो लेवल ये बहुत बार रिस्पेक्ट किया। आप यहाँ पे देख पाएंगे, आप यहाँ पे देख पाएंगे, आप यहाँ पे देख पाएंगे और आज फिर इस लेवल को इसने रिस्पेक्ट किया। मुझे ये स्टॉक उन्नीस रुपये पचास पैसे तक जब तक ये स्टॉक क्लोजिंग बेसिस पे नहीं तोड़ता आ, आ, ये आ, इससे नीचे नहीं जाने वाला है। उन्नीस रुपये पचास पैसे के नीचे अगर स्टॉक ने क्लोजिंग दी तो फिर फर्दर हम लोग यहाँ पे सपोर्ट का गुंजाइश करेंगे। उन्नीस रुपये पचास पैसे नहीं टूटता है। जो लोग जिस लेवल पे इसे बाइंग करके एक होप दिखा रहे हैं डेफिनेटली इसे देखना चाहिए और इसे टाइम देना चाहिए। अभी टेक्निकली मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, कोई भी बैड न्यूज़ नहीं है आलोक इंडस्ट्रीज़ पे। आपको पता है कि reliance industry और फ्यूचर डील के वजह से जो लेट हो रही है और कंपनी का आ, आपको नेक्स्ट क्वार्टर का जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा आलोक इंडस्ट्रीज़ का, उसे देखिए, उसके बाद ही कोई डिसीजन लीजिएगा। एक आधा और क्वार्टर इस स्टॉक को दीजिए, उसके बाद ही कोई डिसीजन लीजिएगा तो ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपने बहुत ऊपर के लेवल पे माल खरीद रखा है तो थोड़ी सी और वेट एंड वॉच ज़रूर करना चाहिए इस स्टॉक को, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आपकी मर्जी है, आपको जो भी करना है आप कर सकते हैं। देखिए Trident में गजब की आपको बाउंस बैक देखने को मिल रही है। जैसा कि हमने कहा था कि तेरह रुपये पे ये बहुत ही ज़बरदस्त सपोर्ट पे खड़ा है और ये लेवल आपको नहीं टूटता देखेगा। उसके बाद इसमें एक अच्छी खासी बाउंस बैक देखने को मिली, बट एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा सोलह रुपये पे। ये स्टॉक सोलह रुपये को जब तक क्रॉस नहीं करेगा तब तक इसमें फ्रेश तेज़ी आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपने माल नीचे के लेवल्स पे उठा रखा है तो डेफिनेटली एक बार आप अगर लॉन्ग टर्म के व्यूअर नहीं हैं, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं Trident को, तो आपके लिए ये लेवल मायने नहीं रखता। आगे और भी बहुत सारे लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं, बट अगर आप एक लॉन्ग टर्म का व्यूअर नहीं है तो ज़्यादा सेफ होगा कि थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करके बैठिए। स्टॉक फिर से चौदह रुपये पंद्रह रुपये तक आने का प्रोबेबिलिटी रखता है, ऐसा होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो ये था Trident पे। देखिए subex लिमिटेड को मैं बहुत ज़बरदस्त कवर कर रहा हूँ और आपको मैं सारी अपडेट्स इसके बारे में बता रहा हूँ। subex आठ सौ रुपये का स्टॉक है, मैं नहीं कहता हूँ कि आठ सौ रुपये तक जाएगा, बट जिस हिसाब से इस पर खबरें निकल के आ रही है, अगर आपने पैसे लगा के रखे हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप पैसे लगाएँ लगाएँ, बट अगर आपने लगा के रखा तो आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी खबर है। देखिए एक घंटा पहले subex में क्या खबर आई है, पाँच घंटा पहले क्या खबर आई है कि यहाँ पे टाई अप हुआ with Singapore based Skylab to boost. क्या बूस्ट होगा ये पूरी डिटेल्स में जब न्यूज़ पढ़ूंगा। अगर आपको चाहिए subex की पूरी खबर तो एटलीस्ट पचास कमेंट हमारे कमेंट सेक्शन पे होना चाहिए subex के रिगार्डिंग, तब मैं वीडियो बनाऊंगा। फ्री का वीडियो बना के कोई फ़ायदा नहीं है, वीडियोस देख ही नहीं रहा कोई, बेकार का परेशान नहीं होना। स्टॉक मार्केट हमारे पास भी है भाई, हम खुद से भी मनी जनरेट कर सकते हैं, बट आपके लिए मेहनत करता हूँ और उस मेहनत को अगर कोई देखेगा ही नहीं तो फिर फ़ायदा ही नहीं है वीडियो बनाने का। मेरी भी बहुत सारे वर्क रहते हैं, उसके बाद भी मैं आपके पास आता हूँ। देखिए subex में ये खबर है और subex का जो टेक्निकल सेटअप बैठता है वो मैं आपके साथ दिखा रहा हूँ। देखिए subex में चालीस रुपये का लेवल जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उनचालीस रुपये पैंतालीस पैसे का हाई बना था, तब भी मैंने कहा था कि स्टॉक पे हो सकता है यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिले। अब प्रॉफिट बुकिंग हावी है। स्टॉक का पहला सपोर्ट जो बनता है नीचे के तरफ अगर खिसकता है, सैंतीस रुपये पे ट्रेड कर रहा, तो ये स्टॉक मुझे ऐसा लग रहा है कि पैंतीस रुपये पे रुक जाएगा, थर्टी फाइव रुपीज़ पे रुक जाएगा। क्यों रुकेगा? देखिए ये जो लेवल है आपको नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पे, ये एक ऐसा लेवल है जहाँ से स्टॉक ने अच्छी खासी डाउन साइड दिखाया था। फिर से जब अप जाने की कोशिश की तो उसी लेवल से ये नीचे पे आया। अभी जब इस स्टॉक ने इस लेवल को बाहर निकाला है ना, तो जब नीचे आएगा तो यहाँ पे एक सपोर्ट मान के चलिए थर्टी फाइव पे स्टॉक रुक जाएगा। अगर नहीं रुका तो फिर तीस रुपये का लेवल आपको टच करता दिखेगा, ऐसी चांसेस बहुत कम है। subex में बहुत अच्छी अच्छी खबर आ रही है, ट्रैक कीजिए अगर आपने पैसे लगा के रखे हैं तो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए, हमारे वीडियोस देखने के लिए। और बहुत सारे स्टॉक्स की रिव्यू मैं लेके आऊँगा थोड़ी देर के बाद में। तो चलिए इतने स्टॉक्स को एक साथ इम्प्लीमेंट करने में भी बहुत ज़्यादा वर्क लगता है। अगर अच्छा लगे हमें इतना टाइम लगता है, आपको लाइक करने में सिर्फ एक सेकंड लगेगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.